नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करने वाले हैं कक्षा सात के लिए हिंदी व्याकरण के अध्याय 24 की, जिसका शीर्षक है शब्द रचना, जिसके अंतर्गत हम आज प्रत्यय की बात करेंगे। फॉर्मेशन ऑफ वर्ड्स के अंडर सफिक्स को आज हम जानेंगे। और आप जानते हैं कि हमने पिछले अध्याय में उपसर्ग की बात की थी, तो मुझे उम्मीद है कि आपने वह वीडियो ज़रूर देखा होगा। और ये एक श्रृंखला है, इसमें हमारा क्रम से सारे वीडियोस को देखना बहुत ज़रूरी है, तब हमें चीज़ें स्पष्ट रूप में समझ में आती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले स्क्रीन पर देखिए लिखा हुआ है कि निम्नलिखित शब्दों पर ध्यान दें। अब मैं इसे पढ़ूंगा, आप ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले लिखा है पढ़ाई, इसका अर्थ लिखा है अध्ययन। फिर लिखा है पढ़ने वाला, इसका अर्थ लिखा है जो पढ़ रहा है। फिर लिखा है लुटेरा, इसका अर्थ लिखा है लूटने वाला या डाकू। फिर लिखा है लिखावट, यानी लिखे हुए शब्द। अब ये जो भी शब्द अभी मैंने आपके सामने पढ़े, चार शब्द, इनके अध्ययन से एक बात तो पता चल जाती है कि जो भी मूल शब्द है उनके अंत में कुछ शब्दांश जुड़े हुए हैं और वो इनका जो अर्थ है वो परिवर्तन कर रहे हैं। जैसे मैं आपके सामने लिख के बताता हूँ तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। यहाँ पे लिखा है पढ़ाई, है ना। अब देखिए, अगर मैं आपके सामने लिखता पढ़, तो ये मूल शब्द है पढ़। इसके आगे अगर मैं ना जोड़ दूं तो हो जाएगा क्या, पढ़ना। अगर पढ़ के आगे मैं जोड़ दूं आई, तो ये हो जाएगा पढ़ाई। इसी तरह से पढ़ने वाला वगैरह वगैरह। तो जो मूल शब्द हैं उनमें कुछ शब्दों के अंश को हमने जोड़ दिया, जैसे ना जोड़ दिया, आई जोड़ दिया, तो ये क्या हुआ, पढ़ से जुड़ करके जब ये शब्द बनाए, एक नए शब्द बनाए इन्होंने, इन शब्दांशों ने, तो जो अर्थ था वो पूरी तरह से बदल गया, परिवर्तित हो गया। तो हमसे यही कहा जा रहा है, जैसे कि पढ़, मूल शब्द में आई से पढ़ाई और पढ़ में ही वाला जुड़ने से पढ़ने वाला शब्द निर्मित हो रहा है। तो यही उपसर्ग है, सॉरी यही प्रत्यय है। तो अब अगर आपसे मैं कहूँ कि इसकी परिभाषा मुझे देकर बताइए कि प्रत्यय क्या होता है, तो आपको बिल्कुल सरल शब्दों में कहना है कि जो शब्द या शब्दांश किसी मूल शब्द के अंत में जुड़कर उसका अर्थ परिवर्तन करता है उसे प्रत्यय कहते हैं। यानी प्रत्यय और कुछ भी नहीं, एक शब्द है या फिर शब्दांश है जो किसी मूल शब्द से मिलकर जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लेकर के आता है। ठीक है, अब आप कहेंगे कि परिभाषा भी समझ में आ गई और ये भी समझ में आ गया कि प्रत्यय क्या होता है, तो क्यों ना अब हम प्रत्यय की कुछ विशेषताओं पर चर्चा कर लें। तो देखिए, प्रत्यय की कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं। सबसे पहली विशेषता आप ध्यान में रखेंगे कि प्रत्यय शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं, शुरुआत में नहीं। दूसरी विशेषता क्या है, इसके प्रयोग से मूल अर्थों में परिवर्तन हो जाता है, बिल्कुल ठीक। और तीसरी सबसे अच्छी विशेषता इसकी ये है कि इनका अपना स्वतंत्र अर्थ नहीं होता। अगर सोचिए मैं आपके सामने यहाँ पे लिख दूं आई या आई इस तरह से, या मैं यहाँ पे आपके सामने लिख दूं जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ था वाला, तो इसका इसका अपना स्वतंत्र तो कोई खास अर्थ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन जैसे ही ये क्या करते हैं, ये किसी एक मूल शब्द के साथ जुड़ जाते हैं तो उसका अर्थ जो है वो बदल देते हैं और ख़ुद भी एक अर्थ प्राप्त करते हैं। इसलिए लिखा है कि इनका अपना स्वतंत्र अर्थ यहाँ पर नहीं होता। अब हमने जब प्रत्यय की विशेषता भी देख ली तो बात करते हैं प्रत्यय के प्रकार पर। तो देखिए, हम हिंदी की बात कर रहे हैं, है ना? तो हिंदी भाषा में मुख्य रूप से दो प्रकार के प्रत्यय होते हैं। एक होता है कृत प्रत्यय और एक होता है तद्धित प्रत्यय। अब ये दोनों में क्या फ़र्क है, इसको विस्तार से समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कृत प्रत्यय की। तो देखिए, ये क्या होते हैं, ये ऐसे प्रत्यय होते हैं जो धातुओं के अंत में जुड़ते हैं, उन्हें ही हम कृत प्रत्यय कहते हैं। अब ये धातु क्या होती है, तो देखिए मैंने आपको पहले अध्याय में भी बताया था और आज भी बता देता हूँ कि धातु का मतलब क्या होता है। जैसे मैंने आपसे कहा ना पढ़ना, इसी शब्द से समझते हैं। देखिए मैं स्क्रीन पर लिखता हूँ पढ़ना। तो पढ़ना में जो मूल शब्द है वो क्या है, पढ़। जैसे करना, करना में मूल शब्द क्या है, कर। इस तरह से लिखना, लिखना में मूल शब्द क्या है, लिख। तो ये जो मूल शब्द है ना, मुख्य क्रिया, पढ़, कर, लिख, गा, ये जो है ये धातु कहलाती है। और इस धातु में दूसरा अव्यय जुड़ता है, प्रत्यय जुड़ता है, उपसर्ग जुड़ता है, और फिर इसके जो हम सामान्य अर्थों में रोज प्रयोग में लाते हैं वैसे शब्द बनते हैं। जैसे पढ़ से बना पढ़ना, कर से बना करना, लिख से बना लिखना। तो ये जो पढ़ है, कर है, लिख है, ये मूल शब्दों को ही हम क्या कहते हैं हिंदी में, धातु कहते हैं। तो जब प्रत्यय, जो प्रत्यय धातुओं के अंत में जुड़ते हैं उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। अब ये जो कृत प्रत्यय हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, इनसे बने शब्दों को कहते हैं कृदंत, क्योंकि कृत से मिलकर के बने हैं और कृत प्रत्यय जो है वो शब्द के अंत में लगेंगे, तो इसीलिए ये कृदंत हो गया। कृत अंत मिलके बन गया क्या, कृदंत। तो कृत प्रत्यय की निम्नलिखित आधार पर हम कृत प्रत्यय को वर्गीकृत कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले देखिए कर्तृवाचक कृदंत। तो अब यहाँ पे हमने एक चार्ट बना लिया। चार्ट में तीन कॉलम है, पहला है मूल शब्द, फिर है प्रत्यय और फिर है उसके उदाहरण। जैसे कि सबसे पहले मूल शब्द है क्या, लूट। अब लूट में हमने प्रत्यय लगा दिया एरा, तो ये क्या बन गया, लुटेरा। बस एक शब्द है, इसमें एरा लगा देंगे तो हो जाएगा क्या, बसेरा। इसी तरह से लड़ में आका लगा दिया तो बन गया लड़ाका, और उड़ में आका लगा दिया तो क्या बन गया, उड़ाका। इस तरह से। इसी तरह से एक शब्द है पालन, अब इसमें हार लगा दिया तो हो गया पालनहार, होना, इसमें हार लगा दिया तो हो गया होनहार।
फिर एक शब्द है कमा, इसमें ऊ लगा दिया तो हो गया कमाऊ, खा में ऊ लगा दिया तो हो गया खाऊ, इस तरह से। तो ये जो है ये कर्तृवाचक कृदंत है। इनमें क्या होता है, क्रिया के करने वाले, यानी जो क्रिया को कर रहा है उसको क्या बोलते हैं, जो क्रिया को करता है कर्ता बोलते हैं। तो क्रिया को करने वाले यानी जिससे कर्ता का बोध हो, ये पता चले कि करने वाला कौन है, वहां पर हम कहेंगे कि कर्तृवाचक कृदंत है। कृदंत और कुछ नहीं है, क्या है, प्रत्यय का एक प्रकार है, है ना। अभी हमने इसके बारे में बारे में जाना था। तो जैसे अब हमने लूट में एरा लगा दिया तो क्या हो गया, लुटेरा हो गया। तो इससे हमें लूटने वाले के बारे में जानकारी मिली कि यह लुटेरा है, इस तरह से। तो आप समझ गए होंगे कि कर्तृवाचक कृदंत क्या है। और भी उदाहरण है, जैसे कि गा, इसमें वैया लगा दिया तो गवैया हो गया। ख, इसमें वैया लगा दिया तो खवैया हो गया। लेन में दार लगा दिया तो लेनदार हो गया, और देन में दार लगा देंगे तो देनदार हो जाएगा। अब ये तो हो गए कर्तृवाचक, जिससे कर्ता का पता चले, यानी करने वाले का। कुछ ऐसे भी कृदंत प्रत्यय होते होंगे ना जिनको करने से कर्म का बोध हो, बिल्कुल है, उन्हें हम कर्मवाचक कृदंत कहते हैं। इससे कर्ता का नहीं कर्म का बोध होता है। जैसे खेल, खेल में औ लगा दिया तो हो गया खिलौना, ये औ नहीं है, ये औना आएगा यहाँ पे, औना, खिलौना। बिछ में लगा दिया तो बिछौना, खा में ना लगा दिया तो खाना, और झूल में लगा दिया तो झूलना। झूलना क्या है? झूलना एक क्रिया है, इससे कर्म का पता चलता है कि वह झूल रहा है या झूल रही है। खाना क्या है? खाना एक क्रिया है, इससे कर्म का पता चलता है कि खाने का कर्म यहाँ पे किया जा रहा है। इसलिए इन प्रत्ययों से बने शब्दों को जिनसे कर्म का बोध होता है कर्मवाचक कृदंत कहते हैं। ठीक है, अब है भाववाचक कृदंत। नाम से स्पष्ट हो रहा है कि ये ऐसे कृत प्रत्यय हैं जिनसे बने शब्दों के भाव अर्थात क्रिया का बोध हो, उन्हें भाववाचक कृदंत कहेंगे। जैसे फैल, फैल शब्द में आव लगा दिया तो हो गया फैलाव, चढ़ में आव लगा दिया तो हो गया चढ़ाव, भूल में आवा लगा देंगे तो हो जाएगा भुलावा, और छल में लगा देंगे तो हो जाएगा छलावा। एक शब्द है लिख, अगर इसमें आप आई लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? लिखाई हो जाएगा। अगर पढ़ में लगा देंगे तो पढ़ाई हो जाएगा। मिल में आवट लगाओगे तो मिलावट हो जाएगा, और यही सज में लगा दोगे तो क्या बन जाएगा? सजावट। अगर लड़ में बड़ी ई जोड़ देंगे तो लड़ाई हो जाएगा, आई जोड़ने से। हंस में जोड़ेंगे तो हंसी हो जाएगा, है ना, हंस में जोड़ेंगे तो हंसी हो जाएगा। तो ये थे हमारे भाववाचक कृदंत। क्या और भी कोई प्रकार है? बिल्कुल है। देखिए, एक होता है करणवाचक, यानी ऐसे कृत प्रत्यय हैं, इनसे बने शब्द हैं जिनसे क्रिया के साधन का यानी करण का बोध होता है, जिससे क्रिया होती है। अब आप मुझे बताइए, रोटी किससे बनाते हैं हम? बेलन से बनाते हैं। तो बेल शब्द में अगर अन लगा देंगे तो बेलन हो जाएगा। तो बेलन क्रिया करने वाला है, यानी ये क्रिया नहीं है, ये क्रियाकरण है, है ना, यानी कि करण का बोध हो रहा है इससे। वैसे ही जैसे ढक, अगर इसमें अन लगा देंगे तो ढक्कन हो जाएगा, झूल में ना लगाएंगे तो झूलना हो जाएगा और घेर में लगा देंगे तो घेरना हो जाएगा। इस तरह से। इसके बाद आते हैं क्रियावाचक कृदंत। अब ये क्रियावाचक कृदंत क्या है, इनको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। ये ऐसे प्रत्यय ऐसे बने शब्द हैं जिनसे क्रिया होने का भाव प्रकट होता है, उन्हें क्रियावाचक कहते हैं। जैसे खा में आऊ लगा देंगे तो खाऊ हो जाएगा, चाल में लगाएंगे तो चालू हो जाएगा, पढ़ शब्द में अनीय जोड़ने से पढ़नीय हो जाएगा, निंद शब्द में अनीय जोड़ देंगे तो निंदनीय हो जाएगा, सो में या जोड़ देंगे तो सोया हो जाएगा और पी में जोड़ देंगे तो पिया हो जाएगा। देख में आ जोड़ने पर देखा हो जाता है, चल में जोड़ने पर चला हो जाता है, चल में कर जोड़ देंगे तो चलकर हो जाएगा और गा में कर जोड़ेंगे तो गाकर हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे समझ में आ रहा होगा। अब ये तो थे कृदंत प्रत्यय या कृत प्रत्यय। अब हम बात करेंगे तद्धित प्रत्यय की, कि ये तद्धित प्रत्यय क्या होते हैं। हमने प्रत्यय के दो प्रकार पढ़े ना, तो अब ये दूसरा है। देखिए अब इसमें क्या है, ये ऐसे प्रत्यय हैं जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय आदि के अंत में जुड़ते हैं और नए शब्द बनाते हैं, उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं। तद्धित प्रत्यय को निम्नलिखित आधार पर बांटा जा सकता है। वही वाले सबसे पहले आ जाएगा कर्तृवाचक तद्धित प्रत्यय। जो प्रत्यय किसी कार्य को करने का बोध कराता है उसे ही तो कहते हैं कर्तृवाचक तद्धित प्रत्यय। जैसे कहानी, कहानी में कार जोड़ देंगे तो कहानीकार हो जाएगा, पत्र में कार जोड़ेंगे तो पत्रकार हो जाएगा, लोहा में आर जोड़ेंगे तो लोहार हो जाएगा और सोना में जोड़ देंगे तो सुनार हो जाएगा, ईमान में दार जोड़ने पर ईमानदार हो जाता है और दुकान में अगर वही दार जोड़ेंगे तो दुकानदार हो जाएगा, जादू में गर जोड़ने पर जादूगर हो जाएगा और काम में अगर गर जोड़ देंगे तो कामगर हो जाएगा, गाड़ी में वान जोड़ देंगे तो गाड़ीवान होगा और धन में वान जोड़ने पर धनवान हो जाता है। तो आप समझ गए होंगे कि कर्तृवाचक तद्धित प्रत्यय क्या है। अब बात करते हैं भाववाचक तद्धित प्रत्यय की। तो ये ऐसे प्रत्यय हैं जिनके जुड़ने से शब्द भाववाचक संज्ञा बन जाते हैं। सोचिए, भाववाचक संज्ञा बन जा रहे हैं, उन्हें हम भाववाचक तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे कि भला में आई जोड़ दिया तो भलाई हो गया और बुना में जोड़ने पर बुनाई हो जाएगा। अगर मीठा में आस जोड़ देंगे तो मिठास हो जाएगा और खट्टा में जोड़ने पर खटास हो जाएगा। अरुण में ईमा जोड़ दोगे तो अरुणिमा हो जाएगा, लाली में जोड़ने पर लालिमा हो जाएगा। मनुष्य में त्व जोड़ देंगे तो मनुष्यत्व हो जाएगा, देव में त्व जोड़ेंगे तो देवत्व हो जाएगा, मानव में ता जोड़ने पर मानवता और दानव में ता जोड़ने पर दानवता हो जाएगा। सरल है ना। इसके बाद में है संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय। अब ये क्या है, इसको भी थोड़ा ध्यान से समझिए। ये ऐसे प्रत्यय हैं, ऐसे संबंध का बोध कराते हैं जिन्हें संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय कहते हैं, जो संबंध का बोध कराए। जैसे कि बंगाल में ई जोड़ दिया तो बंगाली हो गया, मद्रास में ई जोड़ने पर मद्रासी हो जाएगा। यहाँ पे संबंध पता चल रहा है हमें। चाचा में एरा जोड़ देंगे तो चचेरा, मामा में जोड़ दिया तो ममेरा, धर्म में एक जोड़ा तो धार्मिक और अर्थ में जोड़ दिया तो आर्थिक।
इस तरह से, ठीक है। अब होते हैं, फिर आगे बात करेंगे गुणवाचक तद्धित प्रत्यय की। ये क्या होते हैं? जिस प्रत्यय से गुण का बोध हो उसे गुणवाचक तद्धित प्रत्यय कहेंगे। गुण समझते हैं ना, जैसे भूख में आ जोड़ दिया तो भूखा, प्यास में जोड़ा तो प्यासा, धन में ई जोड़ दिया तो धनी, और क्रोध में जोड़ दिया तो क्रोधी, दया में दया जोड़ा तो दया में आलू जोड़ा तो दयालु, आलू जोड़ा तो श्रद्धा में जोड़ा तो श्रद्धालु। इस तरह से, है ना। ये टाइपो हो गया, यहाँ पे दया आ गया, दरअसल यहाँ पे आलू आना था, ठीक। अब देखिए कि उपसर्ग तथा प्रत्यय का एक साथ प्रयोग कैसे होता है। कभी-कभी ना एक ही मूल शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का प्रयोग होता है। जैसे शब्द है करण, इसमें उपसर्ग जोड़ दिया अनु और प्रत्यय जोड़ दिया ई, तो हो गया अनुकरणीय। एक मूल शब्द है डर, इसमें उपसर्ग जोड़ा नी और प्रत्यय जोड़ा ता, तो हो गया निडरता। ऐसे ही साहस एक मूल शब्द है, इसमें उपसर्ग जोड़ दिया दुस और प्रत्यय जोड़ दिया ई, तो हो जाएगा दुस्साहसी। अप में मान, मतलब मान में उपसर्ग अप जोड़ा और प्रत्यय जोड़ा इत, तो हो गया अपमानित। इस तरह से। ऐसे ही एक शब्द है फल, इसमें अगर उपसर्ग स जोड़ दें और प्रत्यय ता जोड़ दें तो हो जाता है सफलता। ऐसे एक शब्द है गंध, इसमें अगर उपसर्ग सु जोड़ दें और प्रत्यय इत जोड़ दें तो हो जाएगा सुगंधित। इस तरह से। क्या दो प्रत्ययों का भी एक साथ प्रयोग होता है? कभी-कभी दो प्रत्ययों का एक साथ प्रयोग किया जाता है। जैसे एक शब्द है मूल पी, इसमें प्रत्यय जोड़ा आस, फिर एक और प्रत्यय जोड़ दिया आ, तो हो गया प्यासा। एक शब्द है बच्चा, इसमें एक प्रत्यय जोड़ा पन और एक प्रत्यय जोड़ दिया आ, तो हो गया बचपना। बन ये एक मूल शब्द है, इसमें प्रत्यय जोड़ा आवट, एक और प्रत्यय जोड़ा ई, तो हो गया बनावटी। तैर एक मूल शब्द है, तैर में प्रत्यय जोड़ दिया आख, तो हो गया तैराक, फिर इसमें एक और प्रत्यय जोड़ा ई, तो हो गया तैराकी। इस तरह से कई बार दो प्रत्ययों का भी एक साथ प्रयोग होता है। कुछ बातें ध्यान में रखिएगा, जैसे जो शब्द या शब्दांश किसी मूल शब्द के अंत में जुड़कर उसका अर्थ बदलते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय, और कभी-कभी एक शब्द में दो प्रत्ययों का प्रयोग भी किया जाता है। एक चीज़ और जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए वो क्या है इस अध्याय में विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, वो है प्रत्यय की कुछ प्रमुख विशेषताएं जो हमने देखी थी कि प्रत्यय शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं, इनके प्रयोग से मूल अर्थ परिवर्तित हो जाते हैं और इनका अपना स्वतंत्र अर्थ नहीं होता। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको यह अध्याय बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आपको ये जानकारी बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। वीडियो को लाइक करें या ना करें ये आपका अपना निर्णय है, लेकिन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने विचारधारा, अपनी विचारधारा को, अपने विचारों को ज़रूर जो है हम तक पहुंचाइएगा कि आप इन वीडियो को देख रहे हैं, नहीं देख रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं, सारी बातें। कोई सुधार अगर आप चाहते हैं तो वो भी बताइएगा। एक काम और कीजिएगा कि इस वीडियो की लिंक को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने साथियों, मित्रों, दोस्तों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी फिर आपसे जल्दी मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ, नए वीडियो में, नए अध्याय के साथ। और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।